तो और दोस्तों कैसे हो आप लोग यार? मैं आप सभी को वेलकम करता हूँ JR Tutorials के चैनल में। मैं आपका फेवरेट टीचर, क्या बोलते हो, है ना यार, मैं आपका फेवरेट टीचर गौरव मुंद्रा। अब राहुल सर सुन रहे हैं, मेरे को मारेंगे पकड़ के, लेकिन सुनो यार मेरी बात सुनो। अब दोस्तों अब आज समय आ चुका है लेक्चर नंबर फोर, वो भी एसपी के सब्जेक्ट का। और यार मैं उम्मीद करता हूँ आपने लेसन नंबर वन को बहुत अच्छे से समझ कर रहा है, आपने समझा के साथ ही साथ आपने सेल्फ स्टडी भी करी है, उसको अपना टाइम दिया है, है ना, तो ही तो आप समझ पाओगे अच्छे से। लेकिन दोस्तों बात की जाए लेक्चर नंबर थ्री की, जिसमें हमने सीखा था यार आंसर प्रैक्टिस भी कैसे करते हैं और साथ ही साथ उस लेसन को भी कंप्लीट किया था। अब लेकिन कुछ बच्चे कह रहे सर आंसर प्रैक्टिस क्या बात कर रहे हो, हमने तो सिर्फ देख के रखा था। नहीं यार, मैंने आपको कहा था ना आपके आपको थोड़ा लिख कर भी देखना है, थोड़ी आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस आपको स्टार्ट कर देनी है। आप एटलीस्ट एक आंसर प्रैक्टिस करो, कोई इशू नहीं, कोई कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन चलो यार, अब वैसे दोस्तों अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हो तो आपको पता ही है क्या करना है, पूरा चैनल एक बार चेकआउट करना है, है ना। हम एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस प्रोवाइड करते हैं, कॉमर्स और साइंस में हम मदद करने की पूरी कोशिश करते हैं। और साथ ही साथ अब जो मेरे प्यारे बच्चे जो मुझे हम सभी को पुराने से देख रहे हैं, आपको तो पता ही यार, आपको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो करना ही है। सब्सक्राइब तो आपने कर दिया यार, बोलने की जरूरत नहीं, पता है मुझे, ठीक है। अब दोस्तों चलो यार आज अपन चलते हैं अपने लेसन नंबर टू के साथ। लेसन नंबर वन में हमने बहुत मजे से खत्म किया था, बिल्कुल लगा भी नहीं यार कोई प्रेशर आ रहा है, हमने एकदम हंसते हंसते खत्म कर दिया, बस हंसते हंसते लेसन नंबर टू भी खत्म करते। चलो आओ यार, देखो यार लेसन का नाम है दोस्तों जॉइंट स्टॉक कंपनी। अब फाइनली दिन आ चुका है कि हम कंपनी को जानेंगे। कुछ बच्चे जिसने लेसन नंबर वन में अच्छे से ध्यान दिया उसको पता है हम किस चीज की बात करें, कंपनी, है ना। सब कह रहे थे सर कंपनी कैसी होती है, कितने तरीके की होती है, तो फाइनली क्या जो हमें जानने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको थोड़ा सा आइडिया मिल ही जाएगा आज। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर अपन लेसन पे पढ़े तो इसमें ना यार थोड़े बिजनेस के बारे में बताया गया है, ज्यादा सा नहीं बताया, बस ऐसा बताया कि बिजनेस कितने तरीके के होते हैं। अब दोस्तों लेकिन ये जो जो सब्जेक्ट है एक्चुअली ये और ओसीएम ना काफी मिलता जुलता है। अब लेकिन दोस्तों अब देखो यार, ये जो पार्ट है ना इवैल्यूएशन ऑफ बिजनेस, ये आपको ओसीएम में भी दिखने वाला है, तो उसकी टेंशन मत लो। तो देखा यहाँ पढ़ा तो आपने ओसीएम का भी काम हो गया। तो यार इसलिए मैं थोड़ा कहता हूँ कि दोनों थोड़े स्कोरिंग सब्जेक्ट्स है। लेकिन चलो दोस्तों ऐसा नहीं कि मैं आपको पढ़ाऊंगा नहीं, उसका टेंशन ना लो। अब देखो यहाँ पे इवैल्यूएशन ऑफ बिजनेस, ठीक है, आज हम इसको समझने वाले हैं। और ये जो टॉपिक्स है ना, सोल ट्रेडिंग कंसर्न, सुना सुना सा लग रहा है, डीप में स्टडी करेंगे, टेंशन ना लो। उसके बाद joint Hindu family business, sir ये तो पहली बार सुना है, कौन सी बिजनेस हो रही है यहाँ पे बताते हैं। उसके बाद दोस्तों पार्टनरशिप, अरे यार ये तो यार मैं समझता हूँ कि इतना तो आपको आइडिया होगा, पार्टनरशिप यानी कि एक अकेला इंसान नहीं, उसके साथ कोई तो है, उसको पार्टनरशिप कहते हैं। उसके बाद दोस्तों एलएलपी, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप, ये तो कुछ नया सा है सर, मैंने तो आज तक कभी नहीं सुना, बताऊंगा। उसके बाद दोस्तों यार जिस कोऑपरेटिव सोसाइटी, ये तो लेसन नंबर वन में पढ़ा था यार, कोई बच्चा अगर बोला सर नहीं पता, नाराज हो जाऊंगा, देख लो। उसके बाद दोस्तों यार चैप्टर का नाम जॉइंट स्टॉक कंपनी, तो यार इसको भी हम अभी क्या करने वाले हैं, अब यहाँ से अब अपन इसको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ाई करते हैं और आपको भी बहुत मजा आने वाला है। तो मेक श्योर आप पूरी वीडियो स्टार्ट टू एंड देखें, कोई काम है तो वो पहले कीजिए, लेकिन ये वीडियो को आपको स्टार्ट टू एंड देखना है, ठीक है। कोई बच्चा बीच में नहीं जाएगा, ऐसा नहीं सर बीच में सॉरी जाना पड़ा, मम्मी ने बुलाया था काम से, नहीं, पहले काम खत्म करो, पूरा वीडियो स्टार्ट टू एंड देखना है। तो चलो यार चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। लेकिन देखो यार यहाँ पे अपन अपन पहले समझने वाले सोल ट्रेडिंग कंसर्न को। देखो यार वर्ड्स का पहले ब्रेकडाउन करेंगे। सोल मतलब जो तुम हो, सिंगल। उसके बाद है ट्रेडिंग, ट्रेडिंग लेकिन किसकी है ना, वो समझने की कोशिश करते हैं। ट्रेडिंग यहाँ पे लेकिन इस टर्म में, बिजनेस के टर्म में कहा जाता है गुड्स एंड सर्विसेज की। कंसर्न यानी कि कोई एक ऑर्गेनाइजेशन है, कुछ तो है, आओ समझते। सोल ट्रेडिंग कंसर्न यानी कि सिंगल। लेकिन सर सिंगल मतलब क्या है, यहाँ पे आप क्या कहना चाहते हो? सिंगल यानी कि सिंगल ओनर, एक अकेला इंसान जो सब पे भारी, ये वाला बिजनेस है। अब एक बच्चा कह रहा है सर मैं ना यार सुबह सुबह ना मम्मी मेरे को कहती है जा दो लीटर ताज़ा ले आ, है ना। तो सर मैं एक शॉप पे जाता हूँ, क्या वो shop single sole trading concern में आता है क्या? बिल्कुल, क्योंकि उसका अकेला ओनर है ना, पूरा बिजनेस को वो अकेला संभालता है। एक छोटी सी शॉप होती है उसकी या बड़ी सी कह लो, लेकिन वो अगर अकेला ओनर होता है तो किसमें आता है? Sole trading concern. अब एक बच्चा कह रहे सर मेरा ना पापा का ना ग्रोसरी का शॉप है, मेरे पापा सिंगल ओनर है, मेरे पापा ही सारे डिसीजंस लेते हैं, एकदम हेड है आप समझो, तो क्या हम सोल ट्रेडिंग कंसर्न में आएंगे? ऑब्वियसली, क्योंकि आपका क्या है सिंगल ओनर। और समझते हैं अब इसके फीचर्स को, लेकिन आप इतना समझे ना, यहाँ पे हम सिर्फ एक सिंगल पर्सन की बात करेंगे, एक सिंगल अकेला इंसान यहाँ का राजा है। आओ राजा को समझते, नो सेपरेट लॉ। अब देखो यार कैसा होता है ना दोस्तों, सोल ट्रेडिंग कंसर्न ये आपको हर गली में दिखेंगे, हर घर घर में शायद एक सोल ट्रेडर कंसर्न होगा, या फिर एक सोसाइटी में आपको एक सोल ट्रेडर कंसर्न तो हंड्रेड परसेंट मिलता ही है। अब कैसा है ना, इसके लिए कोई स्पेशल लॉ नहीं बनाया गया है जैसे सोल ट्रेडिंग कंसर्न एक्ट, नहीं। इसको क्या करना है, इसको सिर्फ मेन लॉस को फॉलो करना है जो सारे जनरल पब्लिक को बनाया गया है। तो आप बोलोगे सर सारे जनरल पब्लिक को कैसे, ऐसे कौन से लॉज है जो हम सभी को फॉलो करने पड़ते हैं? देखो यार याद करो, सुप्रीम लॉ ऑफ इंडिया क्या था? कॉन्स्टिट्यूशन, है ना दोस्तों। तो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है अगर ये कोई भी पर्सन ट्रेडिंग कर रहा है या बिजनेस करता है, उसको सिर्फ और सिर्फ ध्यान रखना है कि वो बिजनेस पर्पस पे करे, हमारे जो कस्टमर्स है उनको डिसीव करने की इंटेंशन से बिजनेस ना करे, मतलब कि उनको धोखा देने की बिजनेस इंटेंशन से ना करे, है ना। तो कॉन्स्टिट्यूशन में जितने सारे लॉज लिखे, राइट्स लिखे, वो राइट्स को ये पर्सन को फॉलो करना है। उसके बाद जीएसटी वाला एक्ट को फॉलो करना है, जो टैक्स वाला एक्ट होता है उसको फॉलो करना है, मतलब समझ रहे हो कितने सारे जनरल लॉज है, ये सबको फॉलो करना है। लेकिन इसके लिए कोई स्पेशल सा लॉ नहीं बनाया गया है, जैसे कंपनीज एक्ट, कंपनीज के लिए स्पेशली बनाया गया है। लेकिन दोस्तों सोल ट्रेडिंग कंसर्न एक्ट ऐसा कोई एक्ट नहीं है, नो सेपरेट लॉ। क्लियर? चलिए चलते। वन ओनर, जैसे हमने बात किया था यार, जो तुम हो सिंगल और ये है जैसे सिंगल सोल ट्रेडिंग कंसर्न, ये अकेला सब पे भारी है दोस्तों। तो बस वही वन ओनर, मैं अकेला देख लूंगा। अगर मुझे लगता है मुझे कोई लोग चाहिए बिजनेस को संभालने के लिए तो मैं वो एम्प्लॉय अपॉइंट कर लूंगा, लेकिन अकेला तो ओनर मैं ही रहूंगा, वन ओनर। कैपिटल कंट्रीब्यूशन, अब देखो ना यार दोस्तों, ये एक अकेला इंसान है, क्या इसके पास ऐसा हो सकता है? देखो नो डाउट हो सकता है कि इसका बहुत सारा पैसा है यार, कुछ हमें भी दे दे। जैसे देखो इसके पास ना कैसा दोस्तों बहुत सारा पैसा है, लेकिन इसने उस पैसे से बिजनेस स्टार्ट कर दिया। लेकिन अब यार ऐसे हर केस में तो नहीं होता। तो इसके पास कैसा ना सिर्फ सिंगल पर्सन है जो सिर्फ कैपिटल कंट्रीब्यूट कर रहा है। अब ये कैसे करेगा कंट्रीब्यूशन, पैसे का इकट्ठा कहां से करेगा? कोई बच्चा कह रहा है सर अपनी प्रॉपर्टी बेच के, कोई बच्चा कह रहा है सर उसके जो एंसेस्टर्स होंगे ना उनके पास बहुत पैसा होगा, ठीक है। कोई बच्चा कह रहा है सर लोन लेके, आजकल लोन तो कितना आसानी से मिल जाता है, ठीक है। लेकिन एक अकेला पर्सन कितना लोन रेस कर सकता है मुझे आप बताओ, है ना। एक, एक लिमिट तक ही होती है।
लेकिन देखो यार, अब आपकी सोच को आपको बढ़ाना है, ऐसा नहीं कि लोन सिर्फ सर दस लाख का ले सकता है, बीस नहीं, यहाँ पे लोन की बात हो रही है करोड़ों में, तो इसकी क्या लिमिट होगी कैपिटल कंट्रीब्यूशन की, करोड़ में कैपिटल प्रोवाइड करेगा नहीं ना। और यही अगर दस पंद्रह लोग होंगे, हर एक पर्सन भी दस दस लाख देगा तो वन करोड़ तो ऐसे ही रेज हो गए। देखा, समझने की कोशिश करो, कैपिटल कंट्रीब्यूशन इसका बहुत ही कम होता है। उसके बाद दोस्तों no distribution of profit and loss. अब देखो यार, ये अकेला इंसान है, ठीक है, ये सारा प्रॉफिट, प्रॉफिट मतलब फायदा बिजनेस का, अगर कोई नुकसान भी हुआ तो सिर्फ इस अकेले को बेयर करना पड़ेगा, है ना, क्योंकि अकेला ही तो बिजनेस को संभाल रहा है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों डिसीजन। अब देखो यार, अकेला इंसान है, खुद की सुनेगा ना, जो मन में आया वो करेगा, ऐसा तो नहीं घर पे जाएगा और अपने दोस्त को कॉल लगाएगा, नहीं ना, ये डिसीजन मेकर है, पूरा ध्यान इसको रखना है, इसके दोस्त को क्या पता क्या चल रहा है, तो सारा डिसीजन कौन लेगा। भले ही उसका दोस्त अब एकदम ब्रिलियंट सा स्टूडेंट हो, ब्रिलियंट सा डिग्री हो उसके पास, लेकिन ये खुद का डिसीजन लगाएगा ना, क्योंकि बिजनेस तो ये चला रहा है। उसके बाद दोस्तों मैक्सिमम बिजनेस सेक्रेसी। अब बोलोगे यार दोस्तों, तुम सोचोगे यार ये सेक्रेसी क्या है दोस्तों। देखो यार, बिजनेस में ना कितने सारे कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन होते हैं, कितने सारे सीक्रेट्स होते हैं। अब बिजनेस में ये अकेला इंसान है जिसको इन सब सीक्रेट्स के बारे में पता है, है ना, सीक्रेट्स को किसको पता ही नहीं है तो सीक्रेट्स बाहर आएंगे कैसे। ये अकेला इंसान है जो सारी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन रखता है। कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन अगर तुम्हें नहीं पता, नाराज हो जाऊंगा, फर्स्ट लेसन में सीखा था, मतलब ऐसी इंफॉर्मेशन जो बाहर आ जाए तो तुम्हारे कॉम्पिटिटर्स उसका फायदा ले सकते हैं, उसको कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन कहते हैं, समझ रहे हो। तो ये था इसके सिक्स पॉइंट्स हमने समझे, आओ बाकी के भी समझते हैं। अनलिमिटेड लाइबिलिटी। अब तुम सोचोगे सर अनलिमिटेड का मतलब तो हमें पता है जो कभी खत्म नहीं होने वाला, लेकिन सर दोस्तों लाइबिलिटी क्या होती है, चलिए समझते हैं। जैसे देखो यार, ये हमारी शॉप, ये हमारी शॉप है दोस्तों, ठीक है। हमने हमारा बिजनेस स्टार्ट करने के लिए दस लाख रुपीस का लोन लिया था, टेन लैक्स का हमने लोन लिया था, ठीक है दोस्तों। कितने रुपीस का लोन लिया, टेन लैक्स। लेकिन लोन लिया, अब वापस तो देना पड़ेगा, तो हमने जब वापस दिया दोस्तों तो हमने सिर्फ फाइव लैक्स ही दिए। शिट यार, अब पांच लाख की कमी हो गई दोस्तों, क्या करूं, इसको बोल दूं क्या जिससे मैंने लोन लिया था, नहीं दूंगा घर पे जा, ऐसा बोल दूंगा क्या? नहीं चलेगा ना, मुझे देना तो पड़ेगा ना। लेकिन मैं उसको बुलाऊंगा, देख यार मेरे दोस्त जिस जिसने मुझे लोन दिया है, देखो यार मेरे दोस्त मेरे पास तो सिर्फ दस लाख ही है, मतलब मेरे पास तो सिर्फ पांच लाख ही है, देना आपको दस है, मेरे पास कितना है पांच लाख, बाकी जो बचा पांच लाख, भूल जाओ ना यार, क्या आप बच्चे की जान लोगे क्या, ऐसा तो चलेगा नहीं। बिजनेस में अगर नहीं है ना, ये पांच लाख वसूलने के लिए ये सीधा मेरे घर पे आ जाएगा, ला तेरी प्रॉपर्टी बेच के लूंगा मैं पांच लाख। इसको कहते हैं अनलिमिटेड लाइबिलिटी। अगर यही लिमिटेड लाइबिलिटी होती तो ये सिर्फ बिजनेस में अगर पांच लाख होगा ना तो सिर्फ पांच ही लाख ले जाएगा, उससे ज्यादा नहीं। आपका कॉलर पकड़ के नहीं बोलेगा चल तेरी प्रॉपर्टी बेच अभी। अगर आप उसने आपका कॉलर पकड़ के बोला चल तेरी प्रॉपर्टी बेच, उसको कहते हैं अनलिमिटेड लाइबिलिटी। लेकिन वो सिर्फ लिमिटेड जगह से ही लोन ले रिकवर कर सकता है, जैसे आपके यहाँ पे शॉप से ही सिर्फ वो ले सकता है और किधर से नहीं ले सकता। तो दोस्तों उसको कहते हैं लिमिटेड लाइबिलिटी। लेकिन यही वो आपके किसी भी प्रॉपर्टी को जाके बेच सकता है, शॉप से रिकवर नहीं हुआ ना तो आपकी शॉप, आपकी प्रॉपर्टी जाके बेचेगा, उसको कहते हैं अनलिमिटेड लायबिलिटी। ठीक है दोस्तों, अब चलो यार यहाँ पे हमने बहुत अच्छी तरह से अनलिमिटेड लायबिलिटी का कंसेप्ट तो समझा, आगे भी काफी बार आएगा। अगर अभी तक किसको नहीं समझा ये वाला पॉइंट तो टेंशन ना लो, आगे आपको और अच्छे से समझेगा, चिल करो। उसके बाद दोस्तों नो सेपरेट लीगल स्टेटस। अब मुझे एक बात बताओ ना यार, अकेला इंसान है, इसका शॉप का नाम से कह लो या आप इसको अपने नाम से बुला लो, क्या फर्क पड़ता है, अकेला ही तो इंसान है। अगर इसका शॉप का नाम जे आर है या फिर उसका नाम गौरव है तो यार वो ठीक है ना, एक ही तो पार्ट है, अकेला तो इंसान है यार, क्या बुरा मान जाएगा। तो ये सेपरेट लीगल स्टेटस नहीं है, मतलब कानून के आंखों में अगर वो शॉप की बात कर रहे हैं या फिर उस ओनर जो सिंगल पर्सन है उसकी बात कर रहे हैं, दोनों को एक ही माना जाएगा, उसको कहते हैं नो सेपरेट लीगल स्टेटस। ठीक है, अब उसके बाद दोस्तों not suitable for large scale business. अब देखो ना यार, एक अकेला इंसान है, कितना लिमिटेड है, इसके पास ना मैन पावर है ना ज़्यादा रिसोर्सेस है, तो आपको क्या लगता है क्या ये लार्ज, मतलब लार्ज स्केल बिजनेस कर पाएगा? मतलब एक भाई खुद ने अपनी अलग सी कंपनी खोल दी भाई साहब, नहीं ना, बहुत लिमिटेड सा काम है, कितना प्रेशर आ जाएगा अकेले पे, इसको एम्प्लॉयज अपॉइंट करने पड़ेंगे, लेकिन फिर भी यार एक अकेला पर्सन कितना सब कर पाएगा? <laughs> नहीं, तो बस ये वही पॉइंट कह रहा है कि यार not suitable for large scale business. अब देखो दोस्तों यार मेरी बात सुनो, आई होप यार आपने यहाँ पे सोल ट्रेडिंग कंसर्न का टॉपिक तो समझा, लेकिन यार आपकी जो आप मटेरियल रेफर करोगे मे बी इसमें ऐसा हो कि आपने यार दस फीचर्स ऐसे लिखो या फिर ग्यारह बारह जितने भी हो, लेकिन उसको सिर्फ सीधा एक्सप्लेन कराए। तो अगर आप चाहो तो मैंने जो हेड पॉइंट्स बनाए ना यार, no separate law, one owner, ये आप चाहो तो इसको ऐसे भी लिख के और यहाँ पे आपने एक्सप्लेन कर दिया। ये तो मैंने आपकी इजी अंडरस्टैंडिंग के लिए और आपकी राइटिंग प्रैक्टिस के लिए मैं आपको ऑलरेडी करके दे रहा हूँ, ठीक है, टेंशन ना लो। अब जैसे आप बोलोगे सर इसमें नाइन पॉइंट्स है, मैं चाहता हूँ कि मैं अपना भी टेंथ पॉइंट बनाऊं, चलेगा बनाओ, लेकिन इतना याद रखना कि वो एकदम करेक्ट हो, समझ रहे हो। चलो यार दोस्तों, फिर इसी के साथ हमने सोल ट्रेडिंग कंसर्न को तो समझा, लेकिन हमारे बाकी जो टॉपिक्स है वो नाराज हो जाएंगे, चलो उन पे चलते हैं। चलिए जॉइंट Hindu Family Business, मतलब आप सोचोगे, अब वर्ड से अब आओ ब्रेक डाउन करते हैं। जॉइंट मतलब एक साथ, हिंदू मतलब कि एक रिलीजन है अपना यहाँ पे हिंदू, जैसे मैं हिंदू तो बस वैसा Hindu. Family Business यानी कि फैमिली बिजनेस, फैमिली फैमिली क्या होती है, आपके पूरे दादा चाचा चाची सब लोग, सब लोग आपकी पूरी फैमिली, फैमिली एक साथ मिलकर क्या कर रही है, बिजनेस कर रही है। पूरी फैमिली एक साथ मिलकर क्या कर रही है दोस्तों, बिजनेस कर रही है, ठीक है, पूरी फैमिली एक साथ मिलकर बिजनेस कर रही है, इसको कहते हैं जॉइंट Hindu Family Business। लेकिन अब सर आप बोलोगे सर जैसे सोल ट्रेडिंग कंसर्न के लिए कोई लॉ नहीं था अलग सा, क्या इसके लिए है? क्योंकि यार ये तो कुछ नया सा कंसेप्ट है और इसमें ऐसा भी नहीं कि सिर्फ सिंगल पर्सन इन्वॉल्व है, इसमें तो पूरी फैमिली इन्वॉल्व है ना। तो उस फैमिली को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या गवर्नमेंट ने इस पर ध्यान दिया और इसके लिए अलग सा लॉ बनाया है? जी बिल्कुल बनाया, हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956, ओके। लेकिन हमारे सिलेबस में वो नहीं है, हमारे सिलेबस में सिर्फ इसका एक ग्लैंस है, यानी कि एक छोटा सा आइडिया है। उसके बाद दोस्तों इसका थोड़े सा फीचर्स है जो अभी हम करने वाले हैं। आओ चलते मेंबरशिप, मेंबरशिप तो सोचो थोड़ा सा, सोचो बिना बुक्स को कोई भी रेफर करे, सोचो थोड़ा सा। Joint Hindu Family Business, obvious सी बात है ना, तुम इनके मेंबर कब बनोगे? जब तुम इनके फैमिली में बॉर्न होगे। तो जिस दिन तुम इनके फैमिली में बॉर्न हुए तुम उस दिन से इस फैमिली बिजनेस का मेंबर हो चुके हो। लेकिन जिस दिन तुम्हारी डेथ हो गई तुम उसी दिन उस फैमिली के मेंबर से हट चुके हो।
क्लियर एकदम? कोई भी बच्चा तुम्हारे फैमिली में बॉर्न हुआ, वो उस दिन से मेंबर बन गया, अगर आपकी family joint Hindu family business के बिजनेस में इन्वॉल्व है, ठीक है। उसके बाद है दोस्तों हेड। अब देखो यार, ये इस कंसेप्ट में ना दो पार्टीज होती है, मतलब एक फैमिली में दो तरीके से इसको डिवाइड कर रखा है। एक होता है दोस्तों कर्ता, कर्ता, कर्ता धर्ता, एक होता है को पार्टनर्स। आओ समझते हैं। देखो यार दोस्तों, कर्ता वो पर्सन होता है जो फैमिली का सबसे सीनियरेस्ट मेंबर होता है। अब बोले सर सीनियर मेंबर मतलब कि क्या, यानी कि सबसे एजेड मेंबर। क्योंकि देखो ना यार, हमारी अगर कोई फैमिली है, मतलब जैसे मेरी एक फैमिली है, अब मेरे जो घर में सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर है वो है मेरे दादाजी। तो यार जो भी हमारे दादाजी कहते हैं हम उनकी सारी बात मानते हैं, है ना, एज अ रिस्पेक्ट, क्योंकि वो हमसे बड़े हैं, हमें अपने लाइफ के लेसन दे रहे हैं, तो हम उनकी हर बात मानते हैं। तो बस वही कंसेप्ट को एज अ बिजनेस लाया है। अब तुम बोलोगे सर क्या ऐसा होता है क्या, क्या आज भी ऐसे बिजनेस चलते हैं क्या? देखो आज मैं इंडिया के इसमें ना थोड़ा सा डिक्लाइन हो गया ऐसे टाइप्स के बिजनेस में, लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से खत्म हो चुका है। आपको काफी जगह फैमिली बिजनेस आपको देखने मिलेंगे। तो यहाँ पे वैसा ही सिस्टम फॉलो किया जाता है, जो भी सीनियर मोस्ट मेंबर होता है ना, सारे डिसीजंस उसके ही माने जाते हैं, वही पर्सन जो है सब मेंबर्स को सैलरी देता है। समझ रहे हो, बढ़िया सा कंसेप्ट है, मजा आएगा। अब देखो यहाँ पे हेड, हेड कौन हो गया, कर्ता। तो यहाँ पे क्या होता है ना, कर्ता जो है, कर्ता हमारे कौन, सीनियरेस्ट मेंबर, जो सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर होंगे वो बनते हैं हेड। और जो भी बाकी के उनके को पार्टनर्स, जो भी बाकी के मेंबर्स है, जैसे हम, आपके पापा, मम्मी वगैरह वगैरह बाकी सारे लोग, वो सब होते हैं को पार्टनर्स। लेकिन हमारे सबसे हेड, सबसे बॉस जिसको आप कह लो, हमारे बॉस कौन, जैसे अब मेरे पैटर्नल साइड से देखे तो मेरे बॉस कौन हुए, दादाजी, क्योंकि वो सीनियर मोस्ट मेंबर है, तो वो हमारे हो गए कर्ता, जो भी वो करेंगे हम वही फॉलो करेंगे। उसके बाद दोस्तों यार को पार्टनर्स, जैसे हमने अभी डिस्कस करा था, जो सीनियर मोस्ट मेंबर होता है वो अकेला इंसान बनता है कर्ता, और वही पूरे बिजनेस को संभालता है, सारे डिसीजंस लेता है, सबको सैलरी देता है, जो भी डिसीजंस आपको जानना हो सबको डायरेक्शंस देता है कि आपको ये काम करना है, आपको ये काम करना है, ऐसे, ठीक है। को पार्टनर्स जो कर्ता के ऑर्डर्स फॉलो करते हैं ऑब्वियसली। उसके बाद नंबर ऑफ मेंबर्स देखो ना यार दोस्तों, इसमें कितने भी नंबर ऑफ मेंबर्स हो सकते हैं, क्योंकि हमने बात की थी यहाँ पे आप मेंबरशिप कैसे ले सकते हो। जिस दिन कोई नया बच्चा बॉर्न होता है उसकी मेंबरशिप स्टार्ट हो गई है, लेकिन जिस दिन कोई इंसान की डेथ हो जाती है तो वो उसकी जो मेंबरशिप है वो उसी दिन खत्म हो चुकी है। तो बस नंबर ऑफ मेंबर्स, जितने बच्चे पैदा हुए उतने मेंबर। एंगेज्ड इन बिजनेस, अब मतलब देखो यार ये लोग बहुत सारे बिजनेस में एंगेज्ड होते हैं, लेकिन जो भी एंगेज ये लोग होते हैं ना जब बिजनेस में, इसका जो डिसीजंस वगैरह कौन लेता है, करता लेता है, क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया था वो कौन है, हेड है बिजनेस का। अब देखो यार दोस्तों, जितने भी डिसीजंस होंगे ना करता लेता है, उस कर्ता को जो होता है हमारा मेन सीनियर मोस्ट मेंबर, और जो हमारे जितने भी बाकी लोग हैं फैमिली मेंबर्स, जितने भी बाकी लोग फैमिली मेंबर्स, भले ही आपके पापा आपके दादा से सेकंड सीनियर मोस्ट मेंबर है बाकी पूरी फैमिली के लिए, लेकिन जब तक आपके मेन हेड है, सीनियर मोस्ट मेंबर है, जब तक वो छोड़ के जाते नहीं या उनकी डेथ नहीं होती, तब तक कोई भी सीनियर मोस्ट मेंबर बाकी मेंबर करता नहीं बन सकता। अब एक बच्चा कह रहा है सर मेरे को एक डाउट है, ठीक है बताओ मेरे भाई। वो कह रहा है सर मेरे, समझो सपोज एक family business, joint Hindu family business है, समझ रहे हो सर आप? बोलो हाँ मेरे भाई बताओ आगे। उसमें क्या होता है ना सर, उसमें जो फैमिली बिजनेस है ना, उसमें जितने भी फैमिली वाले लोग हैं सब मतलब पढ़ाई में काफ़ी वीक है, उनका नॉलेज इतना अच्छा नहीं है, और जो उसमें सीनियर मोस्ट मेंबर है ना वो तो मतलब आप समझो उसको कुछ भी नहीं आता है। बोला अच्छा ठीक है। फिर वो कह रहा है सर अब जैसे मैं आगे जाके मेरे बिजनेस को संभालूंगा, और आपको तो पता ही है सर मेरे तो टेंथ में नाइन्टी आए थे, तो क्या मैं कर्ता बन सकता हूँ क्या? अब देखो आपकी क्वेश्चन बिल्कुल अच्छा है, बहुत अच्छा है, ध्यान से सुनिएगा। इस पे आप कर्ता तब बन सकते हो जब आपके सारे फैमिली मेंबर्स एकदम डन करते हैं आपको, साथ ही साथ आपकी एक एज लिमिट होती है, अगर आप वो एज से डन हो तो भी आप बन सकते हो, है ना। जैसे कि, अ, कुछ कुछ केसेस में 18 प्लस भी दिया जाता है और कुछ कुछ केसेस में 21 प्लस दिया जाता है। तो, तो अगर आप हो गए ऐसे तब आप कर्ता बन सकते हो। लेकिन सबसे पहली बात, आपको कर्ता की परमिशन चाहिए रहती है, मतलब सीनियर मोस्ट मेंबर अगर उसने एक बार भी ना कह दिया तो आप नहीं कर सकते। और ऐसे भी कुछ काफ़ी केसेस होते हैं जिसमें अगर जो सीनियर मोस्ट मेंबर है वो कुछ और कह रहे हैं और आप कुछ और कह रहे हो, तो सबसे पहला डिसीजन किसका माना जाएगा? सीनियर मोस्ट मेंबर का। तो ये फर्क पड़ता है। आप कुछ भी कर लो, जो, जो सीनियर मोस्ट मेंबर रहेगा ना, मेन प्रायोरिटी उसको ही दी जाती है ये वाले बिजनेस में। चलो यार ये out of the box knowledge थी, आओ ध्यान देते हैं। यहाँ पे दोस्तों देखो यार लाइबिलिटी, सोल ट्रेडिंग कंसर्न की क्या लाइबिलिटी? अनलिमिटेड लाइबिलिटी, कोई बोलेगा नहीं। अनलिमिटेड लाइबिलिटी क्यों? क्योंकि जब उसको लोन चुकाना होगा, सबसे पहला लोन किससे रिकवर किया जाएगा? उसकी ऑफिस से, मतलब उसकी शॉप से। लेकिन समझो उसका शॉप जो है ना 10 लाख में से सिर्फ 5 लाख ही लोन देता है, बाकी का 5 लाख लोन कहाँ गया? भूल जाओ, ऐसा तो नहीं बोल सकता ना। बैंक वाले आएंगे, तुम्हारा कॉलर पकड़ेंगे और बोले ला तेरी प्रॉपर्टी बेच। अब तुम बोलोगे सर मैंने तो अपना पूरा दुकान बेच दिया, अभी और क्या बेचूं? वो बोलेगा तेरा घर तो है ना, अनलिमिटेड लाइबिलिटी, जब तक पूरा 10 लाख नहीं वसूलूंगा मैं जाऊंगा नहीं यहाँ से। उसको कहते हैं अनलिमिटेड लाइबिलिटी। अब आओ यहाँ कुछ डिफरेंट सा केस है। यहाँ पे दोस्तों कर्ता जो है ना, कौन करता? जो डिसीजंस वगैरह लेता है, इसकी जो लाइबिलिटी है ना दोस्तों देखो वो है अनलिमिटेड। और जो पार्टनर्स है बाकी पार्टनर्स कौन? बाकी को पार्टनर्स, जो कर्ता के नीचे वाले लोग, ये है को पार्टनर्स, इनकी जो लाइबिलिटी है ना दोस्तों ये है लिमिटेड। अब मैं अनलिमिटेड लाइबिलिटी लिमिटेड लाइबिलिटी वापस बताऊंगा नहीं, चलो एक बार फिर बता देता हूँ, तो नाराज हो जाते हो यार। देखो यार यहाँ पे अनलिमिटेड, अनलिमिटेड पता है क्यों? क्योंकि सारे डिसीजंस तो ये ले रहा है, मतलब इसकी डिसीजंस की गलती हुई तो ये लोग क्यों पछताए, है ना, गलती तो इसने करी, इसके लिए इसकी लाइबिलिटी जो है अनलिमिटेड है। मतलब समझो कर्ता जी जो है हमारे, इनने 20 लाख का लोन लिया, क्लियर, 20 लाख का लोन लिया, लेकिन जब रिपेमेंट की बारी आई बैंक वालों को, तब इनने सिर्फ 15 लाख का ही लोन दे पाए, बाकी का 5 लाख कहाँ गया? आप ऐसे बोलेंगे भूल जाओ बैंक वालों नहीं दूंगा, नहीं ना, क्या करेंगे आगे पता है? आएंगे तो सही, आएंगे तो सही, पर सीधा कर्ता जी के पास, उनका कॉलर पकड़ेंगे, ऑब्वियसली नहीं, बोलेंगे आप उनका हाथ जोड़ेंगे तो बड़े ना सीनियर मोस्ट मेंबर, करता जी प्लीज दे दो यार बाकी पाँच लाख, हम बच्चों की जान लोगे क्या? तो करता जी कहते हैं अरे यार मैंने तो अपनी पूरी दुकान बेच दी, अब और क्या बेचूं? लेकिन फिर उन्हें बैंक वाले हाथ जोड़ के समझाते हैं देखो सर आप कैसे ना सीनियर मोस्ट मेंबर हो, आप करता हो तो आपकी जो लाइबिलिटी है ना वो अनलिमिटेड है, जब तक आप हमें देंगे नहीं हम जाएंगे नहीं पैसा। हाँ अभी तो जो करता जी है ना दोस्तों, बैंक वाले पता है क्या, तो करता जी बोलते ठीक है बताओ मैं क्या करूँ ऐसा। तो बैंक वाले कहते हैं आपकी जो प्रॉपर्टी है देखो सिर्फ आपके नाम की, आपके किसी भी मेंबर की नहीं, सिर्फ आपके नाम की, आपका कितना शेयर है उसमें। जैसे एक प्रॉपर्टी होती है ना, समझो चार भाई है, ठीक है, तो पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, हंड्रेड, जिसमें से एक परसेंट करता है तो बैंक वाले कितना रिकवर करवाएंगे, सिर्फ पच्चीस परसेंट उसके प्रॉपर्टी का भी ले जाएंगे, क्योंकि उसकी लाइबिलिटी क्या है, अनलिमिटेड। लेकिन यही समझो पांच लाख का मेरे को रिकवरी करना था कर्ता से, मुझे कर्ता के प्रॉपर्टी से सिर्फ तीन लाख मिले, बाकी दो लाख अब भी पेंडिंग है। पर मैंने पूरे बिजनेस का पैसा ले लिया, मैंने कर्ता जी का पैसा ले लिया, अब मैं किसी फैमिली मेंबर जो को पार्टनर्स है उनको जाके बोलूंगा लाओ पैसा निकालो बाकी के दो लाख, नहीं ना, क्योंकि उनकी लाइबिलिटी तो लिमिटेड है, उनके पास जितना भी उनके दुकान में हक था उनने पूरा दे दिया। अब तुम जाके उनकी गला नहीं पकड़ सकते, ला तेरी पर्सनल प्रॉपर्टी बेच, वो लोग पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं बेचेंगे क्योंकि उनकी जो लाइबिलिटी वो लिमिटेड है यार, उन्हें तो कोई डिसीजन भी नहीं लिया, वो तो सिर्फ ऑर्डर फॉलो कर रहे थे। थोड़ा तो मतलब छूट दे दो बेचारों को। देखो कैसे खुश है, मतलब खुश तो नहीं है पर उदास है, ये देखो बेचारा रो रहा है यार, मतलब तुम हालत समझ रहे हो, ठीक है। और यार अभी दूसरे इस पे आते हैं पॉइंट पे, डिसीजन मेकर। अब देखो यार किंग है हमारा करता जी, सीनियर मोस्ट मेंबर है, दादाजी अगर कह दे पढ़ाई करने बैठ, पढ़ाई करना पड़ेगा, तो बस वैसे ही इनने कोई डिसीजन दे दिया, ये काम होगा तो होना ही चाहिए। आपको पता ही है हमारे जो घर के जो बड़े लोग होते हैं हमें उनकी बात माननी पड़ती है और मानना भी चाहिए, वेरी गुड। तो बस वही है, उनने डिसीजन दे दिया, फॉलो करना पड़ेगा भाई, नहीं तो घर से बाहर निकाल देंगे। उसके बाद दोस्तों प्रॉफिट शेयरिंग। अब देखो यार जो करता होता है ना इसके हाथ में ही होता है दोस्तों, ये चाहे प्रॉफिट आपको देगा, इसका मन करे, हमारे जो सीनियर मोस्ट मेंबर है इनका मन करे तो आपको प्रॉफिट नहीं देगा, ठीक है। तो बस यही है प्रॉफिट शेयरिंग। और कोई पर्सन आके नहीं कह सकता है, कोई को पार्टनर आके नहीं कर सकता है यार करता जी मैंने इतनी मेहनत करी दे दो ना, नहीं, इनका मन होगा तब आपको देंगे आपके एफर्ट्स के लिए, नहीं होगा नहीं देंगे, क्योंकि देखो सीनियर मोस्ट मेंबर है, आप इनको कुछ नहीं कह सकते। इसका इस कंसेप्ट का ये आइडियोलॉजी है, ठीक है। एंड आई होप यार आपको जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस भी बहुत अच्छे से समझा। एक समराइज करते हैं यहाँ पे फीचर्स को, तो आपके जो आपके पास मटेरियल है स्टडी करने के लिए, मे बी उसमें एकदम लाइन बाय लाइन दिया हो, आप अगर वैसा नहीं लिखोगे, आप चाहो आपने हेड पॉइंट्स लिखे, आपने सिंपल इंग्लिश में यहाँ पे समझा दिया दोस्तों, आप ये भी कर सकते हो, आपको पूरी इसमें उल्टा ज्यादा मार्क्स मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि हेड पॉइंट्स का ना चेकर देके खुश हो जाता है। मैंने आपके लिए काम ईजी किया है, देखो यार आपके मटेरियल में ऐसा दिया नहीं है, मैंने इसको बनाया है, आप भी अपने मन से बना सकते हो, ईजी वर्ड्स में बनाओ, अगर आपको लगता है कि वो सही है तो ऑब्वियस सा एकदम सही मिलेगा आपको।
चलो यार आज के इस वीडियो के आखिरी टॉपिक पे बढ़ते हैं और आई होप यार जितना भी अब तक हमने समझा है, नया टॉपिक था लेकिन आपको मजा आ रहा है दोस्तों, है ना। अब देखो यार यहाँ पे पार्टनरशिप फर्म, देखो यार पार्टनरशिप तो आपने सुना ही होगा। आपको एक बच्चा कह रहा है सर वही ना जो दो तीन लोग साथ में मिलकर कुछ तो काम करते हैं। बिल्कुल दोस्तों, देखो यार पार्टनरशिप है मतलब कि पार्टनर, आप क्या हो सिंगल, वो वही वो लोग नहीं कर सकते, आपको एक और पर्सन चाहिए। देखो इसमें कैसा होता है ना पार्टनरशिप, देखो यार सिंगल पर्सन है, क्या ये पार्टनरशिप जैसा बिजनेस कोई कर सकता है? नहीं, क्योंकि पार्टनरशिप का पहला रूल है अगर आपको किसी पार्टनरशिप कर रहे हो तो आपको सर कोई एक पार्टनर भी होना चाहिए ना। कितना, कितना पार्टनर सर मिनिमम कितना लोग लगेंगे जो कि मैं पार्टनरशिप फर्म स्टार्ट कर सकता हूँ? देखो यार मिनिमम आपको दो पर्सन चाहिए, मिनिमम दो। जैसे कि ये तुम्हारा सर, मैं गौरव सर, और ये तुम्हारे फेवरेट सर राहुल सर, हम दोनों ने मिलकर एक पार्टनरशिप स्टार्ट करी। क्या हम कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि मिनिमम कंडीशन क्या है, मिनिमम दो मेंबर्स लगेंगे। चलिए, लेकिन सर अब आप बच्चे कह रहे सर हम भी आपका पार्टनर बनना चाहते हैं सर, प्लीज हम आपके स्टूडेंट है ना, बना दो। मतलब ठीक है यार, तुम अभी ऐसा है यार मेरे प्यारे बच्चे हो, लाइक लाइक वगैरह करते हो, इसलिए चलो तुम्हें बना देता हूँ पार्टनर। अरे वो बच्चा कह रहा है सर मैंने तो कमेंट किया था, ठीक है तू भी पार्टनर बस। अब लेकिन मेरी बात सुनो, अब ऐसे तुम इतने सारे बच्चे जो हमें प्यार देते हो, क्या सबको ले लूँ क्या? नहीं ना, मैक्सिमम लिमिट है इसकी सिर्फ पचास मेंबर और हम रख सकते हैं, मिनिमम टू, मैक्सिमम कितने पचास, तो हम तुम मैक्सिमम पचास बच्चों को अपना बना सकता हो बस, उससे ज्यादा नहीं, ठीक है। लेकिन ऐसे कुछ केसेस है, अभी out of the box knowledge दे रहा हूँ, ऐसे कुछ केसेस है as per companies act 2013 section 474, इसमें आप 100 मेंबर्स तक भी रख सकते हो। ये तुम्हें बुक में लिख के नहीं आना है, तुम्हारे बुक में भी नहीं है ये, तुम सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूँ कि 50 जो मैक्सिमम लिमिट है ना, ये कुछ बिजनेस में है, लेकिन कुछ बिजनेस में गवर्नमेंट ने स्पेशल, स्पेशली 100 मेंबर्स भी कर रखे। तुम्हारा सिलेबस का नहीं, out of the box knowledge दे रहा हूँ, देखो मजा आएगा सुनने में, ठीक है। अब देखिए, आओ चलते हैं इसमें। पहला फीचर क्या है दोस्तों, एग्रीमेंट। अब देखो ना यार, एक अगर इंसान अकेला हो तो उसको क्या टेंशन, उसको एग्रीमेंट बनाने की क्या, क्या टेंशन है नहीं ना, वो अकेला इंसान है, कौन उस पर क्या ही क्वेश्चन कर लेगा, उस अकेले पर्सन को कौन ही धोखा दे लेगा। लेकिन दोस्तों अब कैसा है ना, पार्टनरशिप में देखो यार, यहाँ पे सबके डिसीजंस अलग होते हैं, अगर किसी को हम अच्छे से रोल नहीं देते तो कैसे बुरा मान जाता है, वो भी ऐसा उसके दिमाग में फ्रॉड वाले इंटेंशन आ जाए, तो ये सब इंटेंशन को बचाने के लिए, गलत रास्ते पे बिजनेस जाए, वो सबको बचाने के लिए एग्रीमेंट होता है। एग्रीमेंट सर ये तो पहली बार सुना, ये क्या होता है? एक बुक टाइप होता है, एक फाइल टाइप होती है, उसमें सारे रूल्स एंड रेगुलेशन लिखा जाता है, और जितने भी मेंबर्स हैं ना, वो कितना पैसा लाएंगे, उनकी प्रॉफिट कितनी होगी, और कभी कभार तो कितना उनको लॉस बेयर करना होगा, ये भी ऑलरेडी पहले से ही डिसाइड किया जाता है। उनके रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज, उनका काम, उनके लिमिट कि इसके आगे तो वो काम ही नहीं कर सकते, वो सब भी लिखा जाता है। और जब आप पार्टनर बनते हो ना, वो आपसे सिग्नेचर किया जाता है, उसको एग्रीमेंट कहते हैं, ठीक है। इसमें सारे लॉज रिलेटेड वाली चीजें भी फॉलो करनी पड़ती है। अब बोलोगे सर एग्रीमेंट में कौन सा लॉज आएगा? कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872।
तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट तो बहुत इंपॉर्टेंट है और सबसे प्यारा लॉ है, बहुत मजा आता है उसमें तो, ठीक है। पढ़ोगे आगे पढ़ोगे, ट्वेल्थ के बाद पढ़ोगे, अभी टाइम है उसका, ठीक है दोस्तों। अब देखो यार नंबर ऑफ पार्टनर्स अभी हमने समझा था मिनिमम दो इंसान, मैक्सिमम फिफ्टी, ठीक है। उसके बाद unlimited joint and several liability. बोलोगे सर हमने अनलिमिटेड लाइबिलिटी तो समझा, हमने लाइबिलिटी लिमिटेड लाइबिलिटी भी समझा, लेकिन ये क्या है यार अनलिमिटेड जॉइंट एंड सेवरल, ये क्या बात हुई? आओ समझते। अनलिमिटेड अब तक तो क्लियर है, नहीं है क्लियर एक बार वापस वीडियो देखो, लंबी हो जाएगी इसके लिए। उसके बाद दोस्तों जॉइंट एंड सेवरल, जॉइंट यानी कि देखो कैसे, इसकी लाइबिलिटी, इसकी लाइबिलिटी और तुम पचास की सबकी एक मान ली जाएगी, क्योंकि इसमें कैसा होता है ना, ऐसा मान लिया जाता है अगर ये पर्सन ने डिसीजन लिया तो ये पर्सन कहाँ था, कहाँ था, सो रहा था, तेरी गलती ना भाई। अगर इसके डिसीजन से तू सहमत नहीं था तो तेरे को तभी उसको क्वेश्चन करना था, और बाकी फिफ्टी मेंबर्स जो है वो लोग क्या सो रहे थे? नहीं ना। अगर इस पर्सन ने गलती किया तो बाकी सब भी लायबल होंगे, पार्टनरशिप वो होती है। तो अब सर बोलोगे सर अगर कोई इंसान है जिसका रोल मतलब उसके उसने एक ऐसा एक्ट करा जिसके लिए वो एलिजिबल नहीं था, मतलब ऐसे एग्रीमेंट में लिख दिया था अगर ये इंसान ने ऐसा कुछ काम किया तो इसके लिए पार्टनरशिप लायबल नहीं होगी, जिसकी गलती वही लायबल होगा। तो जी हाँ, अगर आपने एग्रीमेंट में ऐसा लिखा है और फिर भी उस पर्सन ने गलती करी तो सिर्फ वो अकेला इंसान लायबल होता है। लेकिन उस पर्सन ने सही काम किया, एकदम एग्रीमेंट में लिखा था वैसा ही किया, लेकिन बाकी पर्सन जो पार्टनर्स है उनकी ड्यूटी होती है उसको क्वेश्चन करने की उनने किया नहीं, और वो गलती करी जा रहा है और बाकी जो पचास मेंबर है वो सोए जा रहे हैं, किसी ने उसको क्वेश्चन नहीं करा, किसी ने क्वेश्चन नहीं करा, तो गलती किसकी होगी? तुम सबकी होगी ना। हमने तो बोला था क्वेश्चन करो, तुमने नहीं किया, हम क्या करें, ठीक है। तो बस वही है unlimited joint and several. Joint तो है ही, और अगर किसी अकेले पर्सन ने कुछ गलती कर दी जो एग्रीमेंट में नहीं लिखा था, ऐसे साफ एकदम बड़े शब्द, अपशब्द बड़े अक्षर में लिखा था, क्या ही कह रहा हूँ कि अगर आपने ये काम किया तो भाई साहब हम लोग लायबल नहीं होंगे, जिसने काम किया वही लायबल होगा। फिर भी भाई ये हमारा इंसान करके आ जाता है, कौन लायबल होगा? अकेला वही होगा ना, बाकी लोग क्यों पछताएंगे, जिसने गलती की वो होगा। लेकिन अगर आपने क्वेश्चन कर दिया तो सब। चलिए उसके बाद है देखो कैपिटल कंट्रीब्यूशन। अब मुझे आप बताओ यार, सोल ट्रेडिंग कंसर्न एक अकेला इंसान है, वो कितना ही पैसे ला देगा। अब लेकिन यही यहाँ पे पार्टनरशिप है, दो लोग हैं ना यार, दो मतलब सोचो ना अगर एक भी कितना, और अब तुम लोग कह रहे थे सर हम भी ज्वाइन होना चाहते हैं आपकी पार्टनरशिप में, आप पचास लोग आ गए, हम पचास लोग ने भी अगर एक एक लाख दे दिया तो यार फिफ्टी लैक्स तो ऐसे ही हो गए। और यही सोल ट्रेडर कंसर्न को अकेले को फिफ्टी लैक्स लाना पड़ता तो सोचो कितना प्रेशर आता है, समझ रहे हो? बस वही है इसका फायदा, कैपिटल कॉन्ट्रीब्यूशन। उसके बाद दोस्तों देखो यार नो सेपरेट लीगल स्टेटस, समझो नो सेपरेट लीगल स्टेटस मतलब कि कानून के नजरों में तुम और तुम्हारा पार्टनरशिप एक ही, मतलब अगर मैं तुम्हारी बात कर रहा हूं या किसी और की बात कर रहा हूं, मान लिया जाएगा कि यार ये तो वही पार्टनरशिप वाला ना, हाँ तो तू उसका नाम लिया तेरा नाम ले, एक ही बात है वैसा। नो सेपरेट लीगल स्टेटस। तुम्हें मान लिया अगर तुम बोलोगे कोई पार्टनरशिप पार्टनर आके कह रहा है सर मेरी जो पार्टनरशिप है ना उनने गलती की, अब मेरे पार्टनरशिप पे गलतियों का चार्ज लगा दो, लेकिन मेरे को मत लगाओ ना सर, मैं तो सिर्फ उनका पार्टनर हूँ, लेकिन मैं गौरव मुंद्रा भी तो हूँ, आप मेरे पार्टनर पे चार्ज लगाओ लेकिन एज अ गौरव मुंद्रा पे चार्ज मत लगाओ। <laughs> नहीं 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 बेटा, ऐसा नहीं होता। तो उसका पार्टनर था ना, उस फर्म का पार्टनर था ना, तो मान लिया जाएगा कि तू भी लायबल है, नो सेपरेट लीगल स्टेटस। उसके बाद है दोस्तों ट्रांसफर ऑफ शेयर्स। देखो ना यार, अभी 50% पार्टनरशिप है, सबका एग्रीमेंट बना था कि हम 50 लोग साथ में काम करेंगे। कोई बच्चा कह रहा है नहीं सर हम 50 लोग का नहीं बनाना चाहते, हम सिर्फ 10 लोग का बनाना चाहते हैं। ठीक है 10 लोग, 10 लोग कोई बात नहीं, क्योंकि मैक्सिमम तो 50, उसके आगे नहीं, पर मिनिमम तो 2 है ना, 3 लोग बनाना चाहते हैं, 3 बेस्ट फ्रेंड्स बना लो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब उसमें कैसे ना ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, अब वो 3 बेस्ट फ्रेंड है ना, वो कहता है उसमें से एक जो पर्सन है ना उसकी ना यार एक होती है गर्ल बेस्टी, वो कहती है यार प्लीज़ मेरे को भी ले ले यार तेरी पार्टनरशिप में, प्लीज़ मेरे को भी ले ले। और बाकी दो दोस्त नहीं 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 भाई हम नहीं लेंगे इसको, पागल है क्या, ये आएगी अच्छे से काम नहीं करेगी, सिर्फ बैठे रहेगी, हम क्यों ले इसको, ये तो हमारे से बात भी नहीं करती है। ठीक है, कोई बच्चा कह रहा है, ठीक है, तो तुम उस टाइम पे ना उसको क्वेश्चन कर सकते हो कि नहीं यार देखो अब कैसा ना, अगर तुम किसी थर्ड पर्सन को जो एग्रीमेंट में नहीं था, कोई नया ही इंसान, तुम उसको अपने पार्टनरशिप में अपॉइंट करते हो, तुम उसे तभी कर पाओगे जब सारे, सारे लोग सहमति दे दे। जैसे हमने बात की थी अभी थर्ड तीन बेस्ट फ्रेंड्स की, अगर कोई एक पर्सन यहाँ पे आना चाहता है, आना चाहता है तो इन तीनों की मंजूरी चाहिए, तभी ये यहाँ पे आके पार्टनर बन सकती है। क्लियर? तीनों का हाँ आना चाहिए, ऐसा नहीं एक पर्सन कह रहा है नहीं यार ये बिल्कुल भी काम नहीं करती यार, बहुत लेजी है ये, हार्ड वर्क करती नहीं है, एक पर्सन ने मना कर दिया, मैंने क्या कहा था सारों की मेजोरिटी नहीं है ना, नहीं आ सकती, समझे। चलिए दोस्तों अब चलते हैं सातवें पॉइंट पे, वो है जॉइंट ओनर्स। यार देखो अब पार्टनरशिप है, अब ऐसा मिनिमम टू, तो ये दोनों ओनर कहलाते हैं, ऐसा नहीं। अब कोई बच्चा कह रहा है सर अब समझो एग्रीमेंट में मैंने लिखा था कि मैं ना सिर्फ पचास हज़ार दूंगा, लेकिन एक इंसान है उसने सर दस लाख दिया, इतना पैसे का फर्क, तो उसके पास ऐसा बोलने का हक है क्या सिर्फ मैं ही ओनर हूँ इस बिजनेस का? नहीं, आप पार्टनर हो गए ना तो मतलब आप ओनर हो गए बस। अब भले ही एग्रीमेंट में आपको उतने राइट्स नहीं दिया हो, उतने हक नहीं दिया हो आपको, पर आप पार्टनर हो गए ना, आप ओनर तो हो। अब उनको क्या पता आपने कितना पैसा दिया था, ठीक है। चलो उसके बाद है दोस्तों यार मैनेजमेंट। अब देखो यार पार्टनरशिप है, एक अकेला इंसान तो नहीं है, इसमें कितने सारे लोग हैं, तो यार एग्रीमेंट के टाइम जब बनता है ना एग्रीमेंट, तभी डिसाइड कर लेते कि क्या किसका रोल होगा, क्या किसका रिस्पॉन्सिबिलिटीज होगी। अब कोई आपके ही पार्टनरशिप में कोई टैलेंटेड लोग होंगे जिसने बहुत अच्छी एक्सीलेंस डिग्री है उनके पास और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, तो यार ये आप ही सोचोगे ना यार इसको ज़्यादा काम देता हूँ, इसको अपने से ज़्यादा नॉलेज है, इन दी एंड तो अपना ही फायदा होने वाला है ना। तो ये सारे पार्टनर्स मिलकर डिसाइड करते हैं कि यार मैनेजमेंट किसको देना है, किसको नहीं देना है। कितने सा, कितने सारे लोग होते हैं जो सिर्फ आते हैं, बिजनेस को पैसा देते हैं और जाके सो जाते हैं, बोलते हैं भाई अपने को कुछ नहीं आता, हमारे पास पैसा है लेकिन नॉलेज नहीं, हमारे पास पैसा है लेकिन एक्सपर्टाइज नहीं, हमारे पास पैसा है लेकिन बिजनेस चलाने के लिए तरीका नहीं। तो यार क्या करें हम, हम सो जाए, हमारी कोई वैल्यू नहीं है? नहीं, तुम पैसे दो ना, तुम्हारे बिहाफ में बाकी पार्टनर्स काम करेंगे। कोई बच्चा कैसे ऐसा अलाउड है क्या? बिल्कुल अलाउड है ना यार, तुम्हें तो पैसे चाहिए। अब वो आके काम नहीं कर रहा है तो तुम्हारे लिए अच्छा है, तुम्हारा ही बर्डन कम होगा, ऐसा सोचो। उसके बाद दोस्तों पार्टनरशिप डीड, बोले सर ये तो नया वर्ड आ गया यार, ये क्या है? पार्टनरशिप तो समझिए, ये डीड क्या होता है? ये जो एग्रीमेंट है ना दोस्तों, जब ये सबने सिग्नेचर कर दिया, पार्टनरशिप डीड कहलाता है, बस खत्म। ठीक है, तो यार देखो यार गाइज है ना, आई होप यार यहाँ पे अपने अपना थर्ड टॉपिक भी खत्म करा, पार्टनरशिप फर्म, और जितना भी हमने समझा आपको बहुत अच्छे से समझा, ऐसी मैं उम्मीद रखता हूँ। और यार आगे भी ये चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग सा है, और कंपनी जॉइंट स्टॉक कंपनी जिस चैप्टर का नाम है हम उसको भी एकदम डीप स्टडी करने वाले हैं, और इस चैप्टर में कितने तरह के कंपनीज होते हैं वो भी जानने वाले। अभी ऐसा होगा ये लेक्चर में भी बड़ा बन गया हो, लेकिन कोई बच्चा बीच में छोड़ के नहीं जाएगा। देखो यार बढ़िया सा चैप्टर है, मजा आने वाला है आपको आगे, एंड आई होप आपको मजा आया काफी। यार जितने भी बच्चे अब यहाँ तक बने हैं, क्या करना है, लाइक, अरे बोलने की जरूरत नहीं, कर दिया ना। एक बच्चा कह रहा है सर ने देखा नहीं है, फटाफट से कर देता हूँ, ठीक है कर दिया ना, कोई बात नहीं। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, आप चाहो तो मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो, स्टार्टिंग पे ही मैंने अपना आईडी दे रखा था, ठीक है। तो यार चलो फिर दोस्तों मिलता हूँ आपसे अगले लेक्चर में, और जितना भी आज सीखा आपको रीड मारना है। जितने मेरे एसपी वाले बच्चे, आई मीन एसपी वाले तो यही है, बिल्कुल आप ही हो, लेकिन जो मेरे ओसी वाले बच्चे, क्या करना है आपको, जितने भी लेक्चर्स आ रहे हैं देखो समझो, कुछ भी डाउट है कमेंट सेक्शन। और जी हाँ दोस्तों जितना भी सिखा रहा हूँ अब सिर्फ रीड करो ना यार, एक बार रीड कर लो बस हो गया, कोई बात नहीं। कोई बच्चा अगर सर कॉलेज स्टार्ट नहीं हुआ है अभी, अभी क्यों पढ़ूँ यार, बाद में बहुत प्रेशर आएगा, अभी एक बार रीड मार लेना, क्या हो जाएगा, सिर्फ आधा घंटा तो पढ़ना है तेरे को, ठीक है मेरे भाई। कोई भी दिक्कत हो Instagram पे अवेलेबल हो। चलो फिर यार तुम्हारा और कोई समय नहीं लूंगा, लाइक share subscribe तो तुम्हें करना ही है और तुमने कर दिया है, मैं ऐसा समझ के चल रहा हूँ, ठीक है। तो चलो फिर दोस्तों मिलता हूँ आपसे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, चलता हूँ।